हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका यूटीएम में। तो जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे कि हम इस वीडियो में revised answer key से रिलेटेड आपके साथ चर्चा करेंगे और कुछ विशेष मुद्दों पर भी आपके साथ डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि जब से लेखपाल की revised answer key जारी हुई है तभी से स्टूडेंट्स अपनी नाराज़गी व्यक्त करने में लगे हुए हैं और कुछ स्टूडेंट ने तो कोर्ट जाने का भी मन बना लिया है। तो इस वीडियो में हम आपके साथ ये भी बात करेंगे कि क्या कोर्ट जाने से मुश्किल का हल होगा, यानी कि कोर्ट जाना सही है या गलत। ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ स्टूडेंट्स को हमारी राय पसंद ना आए या कुछ ऐसे भी होंगे जो हमसे एग्री करते होंगे, लेकिन हम जो बात करने वाले हैं वो अकेले एक के हित में न सोचकर सभी स्टूडेंट्स को ध्यान में रखकर बात करने वाले हैं। तो किसी भी डिसीजन पर पहुंचने से पहले वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आयोग ने जो revised answer key जारी की है वो कितनी सही है। तो revised answer key की बात करें तो ये बात तो सच है कि आयोग ने आंसर की बनाने में कहीं ना कहीं जल्दबाजी तो की है, क्योंकि टोटल सोलह से सत्रह क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन हुआ था, जिसमें से पाँच छः क्वेश्चन में बदलाव होने की छात्र पूरी उम्मीद लगा रहे थे, लेकिन यहाँ केवल तीन क्वेश्चन में ही चेंज देखने को मिला है, जिसमें से जीवनपति और विंध्याचल तो चलो सही है, बट अगर बात की जाए कि नेशनल हाईवे वाले की, तो इसमें जो है ऑप्शन चेंज की बजाय फुल मार्क्स होना चाहिए था, क्योंकि ओल्ड डाटा पर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज थे और एन एस टू को लगाकर आए थे। और देखा जाए तो ज़्यादातर मार्क्स इसी क्वेश्चन में कैंडिडेट्स के कम हुए हैं। और बात करें अगर अदर क्वेश्चंस की, तो कन्या विद्याधन में तो क्लियर मिस्टेक थी, फिर भी आयोग ने इस पर कोई विचार नहीं किया। और भी ऐसे कई क्वेश्चन हैं जैसे सोलर पंप और जुला जैसे क्वेश्चन, जिन पर भी कोई चेंज देखने को नहीं मिला है, जिससे स्टूडेंट्स नाराज़ हैं। और दूसरी तरफ से अगर आयोग की तरफ से सोचें तो इतनी सारी आपत्तियां मिली थी, जिसमें से कि एक्सपीरियंस होल्डर ने उन आपत्तियों पर विचार विमर्श तो जरूर किया होगा, फिर भी कुछ क्वेश्चन में चेंज नहीं किया। That means उनके पास कोई ना कोई प्रूफ या कोई प्रीवियस डाटा जरूर रहा होगा जिससे कि उन्होंने कोई चेंज नहीं करा। यहाँ पर फिर भी एक आध क्वेश्चन ऐसा है जैसे कन्या विद्याधन वाला, जिसमें क्लियर मिस्टेक थी, फिर भी आयोग ने कोई चेंज नहीं किया। तो ये तो रही बात आंसर की कि अब अगर बात करें कि कोर्ट केस करना कितना सही या कितना गलत, तो हम आपको बता दें कि अगर आप कोर्ट जाते हैं तो आपको याचिका लगानी होती है सबसे पहले, जिसके बाद दो ऑप्शन होते हैं कि कोर्ट आपकी याचिका या तो एक्सेप्ट करे और दूसरा कि, कि कोर्ट आपकी याचिका को रिजेक्ट कर दे। और अगर आपकी याचिका एक्सेप्ट भी हो जाती है तो कोर्ट आयोग को अपना पक्ष रखने का मौका देगा, जिसमें कि आप खुद जानते हैं कि अगर आयोग अपना पक्ष रखने में सफल होता है तो कोई फ़ायदा नहीं निकलेगा। तो यहाँ से जो चीज़ें साफ होती हैं कि कोर्ट केस से कहीं ना कहीं भर्ती फंस सकती है, जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। तो मेरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो कोर्ट केस करना सही नहीं होगा और ना ही सही सोल्यूशन होगा। तो अगर ये सही सोल्यूशन नहीं होगा तो क्या है सही सोल्यूशन, इसके बारे में हम जानते हैं कि क्या है सही सोल्यूशन जो सभी स्टूडेंट्स के हित में हो। तो हमें ज़रूरत है कि सभी छात्र एकजुट होकर ऑफिशियली रूप से आयोग को एक ज्ञापन सौंपें, जिससे कि आयोग एक बार फिर से revised answer key पर पुनर्विचार करे और फिर से final answer key जारी करे। इसी में हम सबकी भलाई है। इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो हमसे एग्री करते होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो एग्री नहीं करते होंगे, लेकिन जो भी हमें सभी स्टूडेंट्स को देखते हुए सही ऑप्शन लग रहा है वो हमने आपके साथ शेयर किया है। और यहाँ एक और बड़ी अपडेट सामने आ रही है कि लेखपाल के कुछ छात्रों ने ज्ञापन सौंपा है lekhpal result यूपीएसआई फाइनल के बाद, तो इस पर हम बात करेंगे। तो लेखपाल के कुछ कैंडिडेट्स ने मिलकर एक अच्छा कदम उठाया है। कथित तौर पर उन्होंने यूपी ट्रिपल एस सी को एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें उन्होंने लेखपाल का रिजल्ट यूपीएसआई के फाइनल रिजल्ट के बाद लाने की मांग रखी है, जो कि एक अच्छा कदम है कि अगर यूपीएसआई वाले कैंडिडेट का लेखपाल से पहले चयन हो जाता है तो यूपीएसआई के कैंडिडेट्स लेखपाल में होंगे, वो अपना लेखपाल का डीवी अटेंड नहीं करेंगे और इससे इससे जो है कम मार्क्स वाले कैंडिडेट्स को भी लेखपाल में एक मौका मिल सकता है। तो दोस्तों ये रहा आज का अपडेट, और आपको अगर ये अपडेट पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।
और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट्स की जानकारी आपको समय पर और सबसे पहले मिलती रहे। Thanks for watching.